हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. चलिए आज हम लोग class 10 के जो मैथमेटिक्स है उसका पहला चैप्टर यानी वास्तविक संख्या जो आपका पहला चैप्टर है, उस पहला चैप्टर का कुछ हम लोग टॉपिक का डिस्कस करेंगे। उसमें से आपका जो पहला चैप्टर है उसमें एक प्रमेय होगा, प्रमेय 1.1 के नाम से। उस प्रमेय का क्या है नाम, उसका नाम है यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका। अच्छा, प्रमेयिका को ही हम लोग क्या बोलते हैं, लेमा बोलते हैं, ठीक है। तो यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका के बारे में हम लोग आज समझेंगे और इससे रिलेटेड कुछ मैथ हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो देखिए क्या होता है, तो यूक्लिड विभाजन जो प्रमेयिका है, ये प्रमेयिका का मतलब क्या होता है, यानी लेमा का मतलब क्या होता है। तो प्रमेयिका क्या होता है, तो प्रमेयिका एक पहले से सिद्ध किया गया कथन होता है, यानी जो प्रमेयिका होता है यानी लेमा होता है वो पहले से सिद्ध किया गया एक कथन होता है, और ये पहले से सिद्ध गया किया गया कथन का प्रयोग करके हम लोग किसी अन्य कथन को सिद्ध करते हैं। यानी प्रमेयिका का प्रयोग करके ये पहले से सिद्ध किया गया कथन है और इसी का प्रयोग करके हम लोग किसी अन्य कथन को भी सिद्ध करते हैं, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रमेयिका बोलते हैं। यहाँ तक तो क्लियर है। अब देखिए ये जो एल्गोरिथम लिखा हुआ है जिसमें लिखा है यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम है, तो यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम जो होता है वो इसी प्रमेयिका पर आधारित है। यानी यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम जो है वो इस प्रमेयिका का प्रयोग करके हम लोग सवाल को सॉल्व करेंगे, लेकिन यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम से, क्योंकि यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम जो है वो इसी प्रमेयिका पर आधारित है। और एल्गोरिथम क्या होता है, तो कई चरणों का एक श्रृंखला होता है, एक सीरीज होता है, उसी को एल्गोरिथम कहते हैं, ठीक है। इतना तो समझ में आ गया। तो हम लोग प्रमेयिका का प्रयोग करके किसी अन्य कथन को सिद्ध करेंगे, क्योंकि प्रमेयिका वो होता है जो पहले से सिद्ध किया गया है, ठीक है। और यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम इसी प्रमेयिका पर आधारित है, इतना आपको समझना है। अब देखिए यूक्लिड विभाजन जो लेमा यानी प्रमेयिका है, इसका क्या परिभाषा है, ये क्या बोलता है ये लेमा, समझते हैं इसमें। देखिए इसमें बोला गया है कि दो धनात्मक पूर्णांक ए और बी दिए रहने पर, दो धनात्मक पूर्णांक ए और बी दिए रहने पर ऐसे अद्वितीय पूर्ण संख्याएं मान लेते हैं, वो अद्वितीय पूर्ण संख्याएं क्या है, क्यू और आर विद्यमान है, ठीक है, विद्यमान है कि ए बराबर बी क्यू प्लस आर। तो ये कंडीशन क्या हो गया, ए बराबर बी क्यू प्लस आर, ठीक है। ए और बी क्या है, धनात्मक पूर्णांक है, क्यू और आर क्या है, अद्वितीय पूर्ण संख्याएं हैं। और यहाँ कुछ कंडीशन है, कंडीशन क्या है कि आर का जो भी वैल्यू होगा वो जीरो या जीरो से बड़ा होगा, आर का वैल्यू जीरो या जीरो से बड़ा होगा, लेकिन बी से हमेशा छोटा होगा, ठीक है। ये हम लोग का यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का एक डिफिनेशन है, ये बात बोलता है यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका, ठीक है। अब इसी का प्रयोग करके हम लोग क्या करेंगे, दो संख्या का एचसीएफ निकालेंगे। इसका प्रयोग का मतलब क्या हो गया कि यूक्लिड विभाजन जो एल्गोरिथम है ये इसी प्रमेयिका पर आधारित है, ठीक है। तो हम लोग यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का उपयोग कहाँ करते हैं? कोई भी दो धनात्मक पूर्णांक का एचसीएफ निकालने के लिए हम लोग यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग करते हैं। कोई भी दो धनात्मक पूर्णांक का एचसीएफ निकालने के लिए हम लोग यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करते हैं। यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका पर आधारित है एल्गोरिथम, इसीलिए हम लोग बोलेंगे यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग करेंगे। क्लियर है यहाँ तक? तो अब चलिए हम लोग के सामने एक क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है कि चार हज़ार बावन और बारह हज़ार पाँच सौ छिहत्तर का एचसीएफ यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग करके ज्ञात कीजिए। तो हम लोग को सबसे पहले ये परिभाषा तो ये प्रमेयिका याद रखना है। इसके बाद हम लोग एचसीएफ निकालेंगे, लेकिन एचसीएफ किसका प्रोसेस से निकालना है? यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम के प्रयोग करके निकालना है। बहुत ही आसान है इससे निकालना। देखिए आपको सबसे पहले करना क्या है, ठीक है, हम लोग यहाँ सॉल्व करते हैं। तो इन दोनों में जो सबसे बड़ा वाला नंबर है ना, उसको पहले उतारना है, यानी one two five seven six, इसको सबसे पहले उतारना है। इसके बाद बराबर के बाद ये जो नंबर बचा हुआ है इसको लिखना है four zero five two zero five zero, ठीक है, फोर जीरो फाइव टू ये नंबर आपको उतारना है। अब करना क्या है आपको, देखिए डिवाइड करना है, यानी छोटा वाला नंबर जो दिया गया है फोर जीरो फाइव टू से इसको डिवाइड करना है वन टू फाइव सेवन सिक्स को, ठीक है। तो बताइए कितना बार में डिवाइड होने वाला है, पूरा तो नहीं जाएगा लेकिन ये आएगा तीन बार में, ठीक है। तीन दूनी छः, पाँच तिया पंद्रह, चार तिया बारह। अब इसको हम लोग जब माइनस करेंगे तो ये तो जीरो आएगा, ये आएगा टू, ये आएगा फोर, ये कट गया, ठीक है। तो ये आया कितना बार में, तीन बार में। तो हम लोग यहाँ लिखेंगे मल्टीप्लाई में थ्री, अब प्लस में जो हम लोग का शेषफल बचा है यानी फोर टू जीरो, ठीक है। इतना करने के बाद आपको करना क्या है, अब जो भी बराबर के बाद वाला नंबर है ना इसको यहाँ लिखना है, यानी four zero five two equal to में आपको लास्ट वाला जो नंबर बचा है उसको लिखना है, यानी फोर टू जीरो। इस तरह ये पहला स्टेप हो गया, ये दूसरा स्टेप हम लोग लिख रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करना है कि ये जो भी नंबर यहाँ था इसको यहाँ पर उतारना है, यानी फोर जीरो फाइव टू को। अब बताइए कितना बार में ये जाएगा, तो ये नौ बार में जाएगा। कितना बार में, नौ बार में। तो ये आया जीरो, नौ दूनी अठारह, हाथ में एक, नौ चार छत्तीस और एक सैंतीस, ठीक है। अब इसको माइनस करेंगे तो आएगा कितना, टू, ये पंद्रह से आठ जाएगा तो सात, नौ से सात गया तो दो, ये कटम कुटुम, यानी ये आया है कितना बार में, नौ बार में। तो हम लोग गुना में लिखेंगे नौ, ये जितना बार में भागा जाएगा यानी यहाँ पर जो भागफल आएगा उसको गुना में लिखना है और प्लस में क्या लिखना है, शेषफल। तो शेषफल आया है टू सात और टू, है ना। इतना तो समझ में आ गया होगा। अब देखिए शेषफल हम लोग का जीरो लाना है, शेषफल अभी जीरो आया नहीं, तो इसको फिर हम लोग इस स्टेप में बराबर के बाद वालों को यहाँ पर पहले नोट करेंगे, उतारेंगे, यानी चार सौ बीस और बराबर में लास्ट वाला नंबर को, ठीक। अब फिर हम लोग क्या देंगे, भागा देंगे। तो देखिए अब जाके ये नंबर को यहाँ लिखना है, ये कितना बार में, एक बार में, दो सात दो, माइनस करने पर आएगा एट और यहाँ आ जाएगा फोर और यहाँ पर कितना आ जाएगा वन, यानी वन फोर एट, ठीक है। तो ये गुना कितना आएगा एक, क्योंकि एक बार में भागा गया था। इसके बाद यहाँ पर हो जाएगा वन फोर एट, ठीक है। इतना स्टेप हो गया, एक स्टेप, दो स्टेप, तीन स्टेप तक अभी तक हो चुका है। इसके बाद फिर टू सेवन टू को उतारना है, यानी ये वाला नंबर को, और इसको यहाँ उतारना है। प्रत्येक बार इसी प्रोसेस से हम लोग को उतार के चलना है। अब भागा लगाना है, फिर हम लोग यहाँ भागा करेंगे, ठीक है। दो सात दो को उतारना है ये वाला, फिर ये कितना बार में, एक बार में, एक चार आठ, माइनस करेंगे तो आएगा कितना चार दो और यहाँ आएगा एक, यानी एक सौ कितना आया चौबीस। तो हम लोग गुना में लिखेंगे एक, क्योंकि एक बार में भागा गया था, है ना, प्लस में आ जाएगा वन टू फोर, ठीक है। फिर से इसको यहाँ हम लोग उतारेंगे एक चार आठ बराबर, और इसको यहाँ लिखेंगे। फिर से हम लोग गुना भागा देंगे इसको इससे, कितना बार में, एक बार में, फिर से वो स्टेप आगे चलेगा, ठीक है। एक बार में भागा देंगे, बचेगा हम लोग का कितना प्लस में, तो देखिए 124 को एक से गुना करेंगे 124, और यहाँ कितना है 148 है, यानी यहाँ पर बच जाएगा फिर से 24, कितना बच जाएगा 24। फिर से 124 को हम लोग यहाँ उतारेंगे और ये 24 को यहाँ उतारेंगे। अब बताइए 24 के पहाड़ा में 124 तो आएगा नहीं, तो पाँच बार में कितना आएगा 120, तो बचा कितना चार, कितना बचेगा चार, 120 और चार 124। अब ये नंबर फिर से यहाँ उतरेगा, यानी 24, और ये नंबर यहाँ आएगा चार। अब बताइए 24 को जब चार से भागा देंगे तो कितना बार में जाएगा, छः बार में, और शेषफल क्या बचेगा जीरो, शेषफल क्या बचेगा जीरो। तो हम लोग को इस प्रोसेस से आगे भागा और भी हम लोग आगे बढ़ेगा, हम भागा यहाँ पर नहीं किए, यहाँ पर हम समझा दिए, ठीक है। तो इतना करना है आपको। इतना करने के बाद जब शेषफल जीरो आएगा तो हम लोग का अब आगे का स्टेप नहीं बनेगा, स्टेप वहाँ पर रुक जाएगा, ठीक है। यानी कितना स्टेप पे ये सॉल्व हुआ, एक दो तीन चार पाँच छः सात स्टेप में सॉल्व हुआ। तो ये जो एक स्टेप जैसा चल रहा है ना, एक श्रृंखला चल रहा है, इसी स्टेप इसी स्टेप वाले श्रृंखला यानी सीरीज को हम लोग एल्गोरिथम कहते हैं। इसीलिए इसी को क्या बोला जाता है, एल्गोरिथम कहा जाता है। बाकी इसमें कौन सा एल्गोरिथम लगा है, यूक्लिड विभाजन वाला प्रमेयिका वाला एल्गोरिथम लगा है, ठीक है। बस, तो अब आंसर क्या करेंगे हम लोग, एचसीएफ क्या लिखेंगे, तो ये जो बराबर के बाद वाला नंबर आया है ना चार, ये हम लोग का एचसीएफ देगा। तो हम लोग आंसर में लिखेंगे एचसीएफ इक्वल टू कितना आया फोर, ये आंसर हो गया। आपके पास इस दोनों नंबर के बदले में कोई भी दो नंबर आपको दे दिया जाए तो आपको इसी प्रोसेस का प्रयोग करके एचसीएफ निकालना है यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रोसेस से। क्लियर है यहाँ तक? तो इस तरह हम लोग का यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका जो है यहाँ लिखा हुआ आपको याद करना है, और अच्छे से दो नंबर का यहाँ पर एक एग्जाम्पल हम लेके आपको समझाएं किस तरह निकलना है। इसके बाद बाकी जितना भी आपका क्वेश्चन होगा एक्सरसाइज का, उस क्वेश्चन को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में टोटल को सॉल्व करेंगे। बस इस प्रोसेस को आप याद रखिएगा, इसी प्रोसेस से बाकी क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे। और कुछ क्वेश्चन होगा आपके पास तो आप क्वेश्चन जरूर कमेंट बॉक्स पे कमेंट करिएगा, उस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे जो आपका यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम से एचसीएफ निकालने का होगा। क्लियर है यहाँ तक? चलिए तो हम लोग अब नेक्स्ट एक्सरसाइज को पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप अच्छे से रहिए और हो सके तो अच्छे से रिवाइज करिए अपने मैथ को। चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।